नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना न्यूज एक्स्प्रस में हूँ आपके साथ का अजल आए रुप करते इस वक्त के बड़ी खबर की ओड़ सांसाथ दीपेंदर हुड़ा ने कहा की कॉंग्रस के शाशनकाल में तक कालीन मुख्यमंतरी भुपेंदर सिंग हुड़ा ने पदक लाओ पद पाओ की नीती बनाई थी परंतु आज की सरकार ने खिलाडियों के प्रती भेदभाव दिखाते हुए अभी तक किसी भी ओलम्पिक पदक विजेता को कोई पद नहीं दिया है राजसभा सांसद दीपेंदर हुड़ा सोनीपत में ओलम्पियन पदक विजेता रवी दहिया के सम्मान समारों में बतौर मुख्यातीदी पहुचे थे जहाँ पर उन्होंने पद्रकारों से मुखातिब होते हुए सरकार पर जम का निशाना सादा शेहर के दिल्ली रोड पर ओलम्पियन रजट पदक विजेता रवी दहिया का सम्मान समारों का आयोजन किया गया था जहाँ पर मुख्यातीदी के तौर पर राजसभा सांसद दीपेंदर पहुचे थे जहाँ पर उन्हों ने सरकार पर निशाना साथते हुए कहा कि एक खिलाडी किसी पार्टी विशेश का नहीं बलकि देश का होता है हमें खिलाडियों का सम्मान राजनीती से उपर उठकर करना चाहिए सोनी पत्त से हमारे समवाद दाता विकास ओल्यान की रिपोर्ट हरियाना के अंदर हमारे सिल्वर मेडलिस्ट हैं हरियाना में आदे मेडल आए इन खिलाडियों को भी लगाए जाए पिछली उलंपिकी हमारी बें साक्षी मिलिक को भी अभी तक नहीं लगाया गया है तो सरकार को लगाना चाहिए उसी नीती को सरकार लेकर आए यह विधान सवा में भी उठाई है उठाई है अच्छा दूसरी दो बाते और खत्री आपके माद्यम से क्योंकि सारा प्रैस आपके माद्यम से जो जल बरा उसे है बहुत से गाउं अभी भी बहुत रस्त हैं सोन दो जाए उनका मौज़ा जाए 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 लृट फ़सल का मुखसान हो गया है और जो है अपना दूसरी बात खरीद है और दूसरा आपके माद्यम से जो घ्यारा तारीक कर दिये हम यह मांग करते हैं कि पहले हुने पच्छीस खुदी का सरकार ले फिर उसको पच् एक तारीक हो गया जाए 11 तारीक तो यह किसान एक फूल पसीने की महनत का मज़ा गुड़ानया काम सरकार करें ऐसा दिखाई देता है जल बराओ में तरस्त किसान उनकी इसायता नहीं कर रही और अब खरीद लेट कर रही है खही ना कहीं सरकार इस किसान को परिशान करना च पूले